जय हिंद दोस्तों, UPSSSC PET एवं UPSSSC की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए टॉप जीके के टॉप 25 प्रश्न जो UPSSSC की सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हैं। चलो शुरू करते हैं प्रश्न नंबर एक से। पहला प्रश्न है, उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ हुआ था। तो राइट ऑप्शन ऑप्शन ए मध्य पाषाण काल में। तो आपको याद रखना है जो उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ हुआ था वो हुआ था दोस्त मध्य पाषाण काल में। और दोस्त आपको ये भी ध्यान रखना है कि भारत में पशुपालन के साक्ष्य कहाँ से मिले। तो दोस्त पहला साक्ष्य मिला था आदमगढ़, आदमगढ़ मध्य प्रदेश, और दूसरा मिला था बागौर राजस्थान से। ठीक है दोस्त, राजस्थान से। तो भारत में पशुपालन के साक्ष्य आदमगढ़ मध्य प्रदेश से और बागौर राजस्थान से मिले थे। आपको ये भी ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार पूछ लिया गया है कि भारत में पशुपालन के साक्ष्य कहाँ से मिले, तो आपको याद रखना है कि बागौर और आदमगढ़ से। अगला है, निम्नलिखित में किस स्थल से मध्य पाषाण काल के संदर्भ में हड्डी से निर्मित उपकरण प्राप्त हुए हैं? राइट ऑप्शन ऑप्शन सी महदहा से। तो दोस्त आपको याद रखना कि हड्डी व सींग, हड्डी व सींग से निर्मित जो उपकरण प्राप्त हुए हैं वो प्राप्त हुए हैं महदहा से। अगला है, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य का मिलते हैं। कि भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं, कहाँ से मिलते हैं? Right option option A Harappa संस्कृत से। अगला है प्रश्न नंबर चार कि भारत, प्राचीन भारत में निशाका से जाने जाते थे। राइट ऑप्शन ऑप्शन डी स्वर्ण आभूषण। तो आपको याद रखना जो प्राचीन भारत में निशाका से जाने जाते थे वो जाने जाते थे स्वर्ण आभूषण। पहले इनको स्वर्ण आभूषण को निशाका के नाम से जाना जाता था। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा प्राचीन भारत में शैव संप्रदाय था? प्राचीन भारत में कौन सा शैव संप्रदाय था? राइट ऑप्शन ऑप्शन सी मत्त मयूर। उपयुक्त सभी नहीं है। राइट ऑप्शन ऑप्शन सी कि प्राचीन भारत में जो शैव संप्रदाय था वो था मत्त मयूर। अगला है प्रश्न नंबर छह, ओदंतपुरी शिक्षा केंद्र निम्न में किस राज्य में अवस्थित था?
Right option option A Bihar. आपको याद रखना जो औदंतपुरी शिक्षा का केंद्र है वो भारत के बिहार राज्य में अवस्थित था और इसको दोस्त औदंतपुरी को उनादपुर भी कहा जाता है। ये भी आपको ध्यान रखना है कि औदंतपुरी को उना, उदनापुर उदनापुर भी कहा जाता है। और दोस्त इसकी स्थापना किसने की, तो आपको याद रखना है कि औदंतपुरी की स्थापना पाल वंश के प्रथम शासक, ठीक है दोस्त, पाल वंश के प्रथम शासक ने की, क्या नाम था उनका? पाल वंश के प्रथम शासक थे गोपाल। तो आपको याद रखना है कि औदंतपुरी शिक्षा का केंद्र है वो है बिहार में, भारत के बिहार राज्य में, और इसको उदनापुर भी कहा जाता है और इसकी स्थापना पाल वंश के प्रथम संस्थापक गोपाल ने की थी। अगला है, दिन और रात कहाँ बराबर होते हैं? राइट ऑप्शन ऑप्शन ए विषुवत रेखा पर। तो आपको याद रखना है कि विषुवत रेखा पर दिन और रात बराबर होते हैं। अगला है, निम्नांकित देशों में किसकी जनसंख्या सर्वाधिक है? तो कौन से देश में जनसंख्या सर्वाधिक है? Right option option C Indonesia. विकल्प के अनुसार दोस्त इंडोनेशिया में सबसे अधिक जनसंख्या है। अगला है, डेन्यूब नदी का उद्गम किस देश में है? Right option option B Germany. तो आपको ध्यान रखना है, याद रखना है कि डेन्यूब नदी का उद्गम है वो जर्मनी देश में है। अगला है प्रश्न नंबर दस, निम्नलिखित में कौन सा सतह पर जल संसाधन का एक उदाहरण है? सतह पर जल संसाधन का कौन सा एक उदाहरण है? राइट ऑप्शन ऑप्शन ए झील। जो जल संसाधन का प्रमुख उदाहरण है दोस्त वो है झील, न कि कुआं, टैंकर, समुद्र। राइट ऑप्शन ऑप्शन ए झील। अगला है प्रश्न नंबर ग्यारह, नींबू में एसिड पाया जाता है। नींबू में कौन सा एसिड पाया जाता है? Right option option C citric acid. Citric citric acid है वो नींबू में पाया जाता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है और कई बार पूछा गया है। अगला है प्रश्न नंबर बारह, हरे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने हेतु प्रयुक्त गैस है। या हरे फलों को कौन सी कृत्रिम ढंग से पकाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? Right option option A acetylene. ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और कई बार पूछा गया है। तो right option option A acetylene के हरे फलों को पकाने के लिए एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। अगला है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना किस वर्ष में हुई थी?
राइट ऑप्शन ऑप्शन डी 1935 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी। और दोस्त ये भी इंपॉर्टेंट है कि इसका प्रश्न कई बार पूछा गया है कि रिजर्व और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण कब हुआ, तो राष्ट्रीयकरण हुआ था उन्नीस सौ उनचास में, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसकी स्थापना हुई थी 1935 में। अगला है प्रश्न नंबर चौदह, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना के काल में दिया गया था? राइट ऑप्शन ऑप्शन ए पांचवी पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। आपको याद रखना, कई बार ये प्रश्न पूछा गया है परीक्षाओं में। अगला है, बोटिंग स्याही में निम्न में किसका प्रयोग किया जाता है? जो बोटिंग स्याही होती है, वोट पड़ने पर हाथों में स्याही लगाई जाती है उंगली पर, वो स्याही में किसका प्रयोग किया जाता है जिससे वो छुटती नहीं है जल्दी? Right option option C silver nitrate. तो बोटिंग स्याही में सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग किया जाता है दोस्त। और सिल्वर नाइट्रेट का फॉर्मूला है, सूत्र है A G N O three. Important प्रश्न है, कई बार पूछा गया है, तो आपको याद रखना है कि बोटिंग स्याही में सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग किया जाता है, ए जी एन ओ थ्री। अगला है प्रश्न नंबर सोलह, भारत में निर्वाचित होने का अधिकार है। राइट ऑप्शन ऑप्शन ए विधिक अधिकार। तो आपको याद रखना है कि भारत में निर्वाचित होने का अधिकार है वो विधिक अधिकार है, और जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के तहत भारत में निर्वाचित होने का अधिकार विधिक अधिकार है, उन्नीस सौ इक्यावन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के तहत। अगला है, भारतीय निर्वाचन आयोग के वर्तमान अध्यक्ष निम्नलिखित में किस क्रम के हैं? राइट ऑप्शन ऑप्शन सी चौबीसवें। तो भारत में निर्वाचित आयोग के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं वो हैं चौबीसवें नंबर के। और जो वर्तमान अगर पूछ लिया जाए दोस्त कि भारतीय निर्वाचन आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन था, तो प्रथम अध्यक्ष भी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ लिया गया है। तो प्रथम अध्यक्ष हैं भारतीय निर्वाचन आयोग के थे, वो थे सुकुमार सेन। ये अभी आपको ध्यान रखना है कि वर्तमान में वो भारतीय निर्वाचन आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे वो थे सुकुमार सेन, और वर्तमान में हैं वो हैं चौबीसवें नंबर के। अगला है, उच्चतम न्यायालय की स्थापना भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? उच्चतम न्यायालय की स्थापना प्रश्न नंबर अठानवे संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की गई है?
राइट ऑप्शन ऑप्शन सी अनुच्छेद 124 के तहत उच्चतम न्यायालय की स्थापना भारतीय संविधान के अनुच्छेद के तहत की गई है, ये आपको ध्यान रखना, अनुच्छेद 124। अगला है प्रश्न नंबर 19, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में कितने प्रकार की स्वतंत्रता का उल्लेख है? कितने प्रकार की स्वतंत्रता का उल्लेख है? राइट ऑप्शन ऑप्शन डी पांच प्रकार की। और कौन कौन सी हैं? तो पहली है विचार, ये भी ध्यान रखना विचार है। दूसरी है अभिव्यक्त, अभिव्यक्त, और तीसरी है विश्वास, और चौथी है धर्म, और पांचवी है उपासना। ठीक है दोस्त, ये भी आपको ध्यान रखना है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जो कितने प्रकार की स्वतंत्रता का उल्लेख है वो है पांच प्रकार की। और कौन कौन सी हैं? वो विचार, अभिव्यक्त, विश्वास, धर्म और उपासना, यही पांच प्रकार की स्वतंत्रता का उल्लेख है। अगला है प्रश्न नंबर 20, सूर्य किरण सैन्य अभ्यास निम्नलिखित में किन दो देशों में आयोजित किया जाता है? सूर्य किरण सैन्य अभ्यास। Right option option A Bharat Nepal. तो आपको याद रखना भारत नेपाल सैन्य अभ्यास है वो हो, उसको नाम दिया गया है दो सूर्य किरण सैन्य अभ्यास। और भारत बांग्लादेश के बीच कौन सा होता है ये भी याद रखना, वो होता है संप्रीति, संप्रीति। भारत बांग्लादेश के बीच में सैन्य अभ्यास होता है वो होता है संप्रीति। और भारत श्रीलंका के बीच में सैन्य अभ्यास होता है वो होता है दोस्त मित्र शक्ति, उसे कहते हैं मित्र शक्ति। और भारत और ब्रिटेन के बीच में जो सैन्य अभ्यास होता है उसे कहते हैं दोस्त अजय वॉरियर। आपको ये सभी ध्यान रखना है, ये सभी इंपॉर्टेंट हैं और कई बार परीक्षाओं में ये रिपीट भी हुई हैं और हर बार पूछी गई हैं। ठीक है, अगला है प्रश्न नंबर 21, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? Right option option D Lucknow. तो आपको याद रखना केंद्रीय औषध अनुसंधान है वो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में अवस्थित है। अगला निम्नलिखित में से आम की बीज रहित प्रजाति है। आम की कौन सी बीज रहित प्रजाति है? Right option option B Sindhu. तो आपको याद रखना है कि आम की जो बीज रहित प्रजाति है वो है सिंधु प्रजाति। और दोस्त यह विश्व की, ये भी ध्यान रखना, ये विश्व की एकमात्र, विश्व की एकमात्र बीज रहित प्रजाति है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है दोस्त, विश्व की एकमात्र बीज रहित प्रजाति है वो है सिंधु। अगला है प्रश्न नंबर 23, पूर्वोत्तर का प्रहरी व प्रदेश द्वार किस राज्य को कहते हैं? पूर्वोत्तर का प्रहरी व प्रवेश द्वार किस राज्य को कहते हैं? इंपोर्टेंट प्रश्न है और कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। तो right option option B Assam. तो आपको याद रखना कि पूर्वोत्तर का प्रहरी व प्रवेश द्वार कहते हैं, वो कहते हैं असम को। अगला है प्रश्न नंबर 24, तिलैया बांध निम्नलिखित में किस राज्य में अवस्थित है? तिलैया बांध। Right option option A Jharkhand. तो तिलैया बांध झारखंड में है और वो है बराकर नदी पर निर्मित, बराकर नदी पर निर्मित बांध है। ठीक है दोस्त, झारखंड में बराकर नदी पर तिलैया बांध अवस्थित है, ये भी आपको याद रखना है। अगला है दोस्त प्रश्न नंबर 25, डूरंड कप के 130वें संस्करण 2021 को किसने जीता? तो दोस्त डूरंड कप का संबंध किससे है? तो ये आपको पता होना चाहिए, इसका संबंध है फुटबॉल मैच से। फुटबॉल मैच, फुटबॉल में दोस्त, फुटबॉल मैच में डूरंड कप का संबंध है, ये आपको ध्यान रखना है। और 130वें संस्करण 2021 को किसने जीता है उसका जवाब आप कमेंट में बताएंगे दोस्त। तो दोस्त वीडियो कंप्लीट हुई, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, जय भारत।